जय हिंद, स्वागत है आपका ORIGIN IAS में। आज की चर्चा 2 फरवरी, THE HINDU। सबसे पहले फिर से प्रचार है एक और कोचिंग सेंटर का। इस तरीके के प्रचारों से एक बात हमेशा याद रखें कि इसी तरीके के प्रचार हम कर सकते हैं अगर हमें सैनिटेशन के लिए अवेयरनेस देनी है। खैर, सैनिटेशन की अवेयरनेस अंग्रेजी पेपर में देने का कोई मतलब तो है नहीं, लेकिन सामान्य तौर पे ज़रूरी चीज़ों की खबरें और ज़रूरी चीज़ों का प्रचार हम यहाँ पे कर सकते हैं। और यहीं पर प्रिंट मीडिया का, सोशल मीडिया का रोल हमें समझ में आता है कि किस तरीके से एडवर्टाइजमेंट में ये एक महत्वपूर्ण रोल प्ले कर सकता है। आज हम बात करेंगे BUDGET की। कल BUDGET आया था, BUDGET सेशन में जो एनालिसिस हुए उसकी बात करी जाएगी। सही मायने में देखें तो एक तरफ आपको देखने मिलेगा कि BUDGET की तारीफ हो रही, और तारीफ कौन कर रहा है? तारीफ कर रही हमारी फाइनेंस मिनिस्टर। कहते हैं कि ऐसा BUDGET आपने नहीं देखा होगा, BUDGET which you have seen never before, मतलब कुछ नया है, कुछ हटके है, इस तरीके की बात करी जा रही। दूसरी तरफ जो ऑपोजिशन नहीं कह सकते, एक दूसरा जो स्टैंड रखते हैं, जो इकोनॉमी को अलग तरीके से समझते हैं, वो एक अलग बात करते हैं। यहाँ पर मैं आपसे डेटा की बात नहीं करूंगा, डेटा आपको खुद समझना है। एक छोटा सा डेटा मैं आपको बता देता हूँ कि फिस्कल डेफिसिट जो है इस बार टारगेट रखा है वो 6.8% का, और गवर्नमेंट जो है वो दो चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान दे रही है, एक तो बोरोइंग पे और दूसरा दे रही है गवर्नमेंट ध्यान स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट पे। अब ये स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट क्या होता है? इनडायरेक्टली प्राइवेटाइजेशन करने को अगर आप सीधा बोल देंगे प्राइवेटाइजेशन तो उससे ऑपोजिशन टांग खींचने लगती है, इसीलिए उसको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड शब्द यूज करके यूज बोल दिया जाता है स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट। इसका सीधा सीधा मतलब यह है कि आपको डिसइन्वेस्ट करना है, चीज़ों को प्राइवेटाइज करना है। यहाँ पर आप समझेंगे कि जो पब्लिक रिसोर्सेज हैं या जो पब्लिक एंटरप्राइजेज हैं उनको बेच के या उनकी ज़मीनों को बेच के इस तरीके से पैसा जनरेट किया जा रहा है, प्राइवेटाइजेशन किया जा रहा है। सबसे पहले समझे BUDGET क्या होता है। तो सीधी बात है, BUDGET क्या है? एक तरफ आप मान के चलिए आपको आपकी मम्मी ने सामान लाने के लिए 100 रुपये दिए, ये आपकी क्या हो गई इनकम। अब 100 में से आपका जो सामान आया मान के चलिए वो 120 का आया, तो यहाँ पर आपको क्या समझ में आएगा कि 100 रुपये दिए थे, 20 रुपये आपने अपनी जेब से दिए, ये हो जाता है डेफिसिट। ठीक है, यहाँ पर अगर ये गवर्नमेंट का हो रहा है तो ये फिस्कल डेफिसिट हो जाता है। इस तरीके से थोड़े-थोड़े जो इंपॉर्टेंट टर्म्स है, फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, प्रिंसिपल डेफिसिट, रेवेन्यू डेफिसिट, ये सारी चीज़ इकोनॉमिक्स पे पढ़ ले, ये आपसे पूछी जाएगी, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। साथ में ट्रेंड्स ध्यान रखें कि ट्रेंड्स कैसी इस बार जो है मनरेगा में देख लें या फिर जो हेल्थ केयर में देखें, क्या एक्सपेंडिचर इंक्रीज हुआ है, क्या डिक्रीज हुआ है, क्या कंसिस्टेंटली ये इंक्रीज होता जा रहा है या फिर कंसिस्टेंटली ये डिक्रीज हो रहा है। इस तरीके के ट्रेंड्स पे सवाल पूछे जाते हैं प्रीलिम्स में। ज़रूरी बात पहले तो आप ये देखिए, पेंडेमिक के पहले से ही हमारी जो इकोनॉमी है वो स्लो डाउन के फेज में आ रही थी, इकोनॉमी सफ़र कर रही थी। उसके बहुत सारे रीजंस हैं, वो सब आपको पता है।
उसके बाद आप देखते हैं यहाँ पर कहा जा रहा है कि हेल्थ केयर पे अच्छा खासा इन्वेस्ट करा जाएगा। 137% increase in the revenue of health care, इस चीज़ की बात करी जा रही है, जो कि हेल्थ मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर तो इस चीज़ को कहते हैं, लेकिन ग्राउंड पे इसकी रियलिटी नहीं दिखती। साथ में जो वैक्सीन है उसके लिए 35,000 करोड़ दिए जा रहे हैं, वैक्सीन फ्री में बांटी जाएगी भारत में, ये ऐसा लग रहा है क्योंकि इतना बड़ा जो अमाउंट है ये अलग से वैक्सीन के लिए रखा गया है। इसके अलावा हर घर में जल, टैप वाटर की व्यवस्था और नालियों वगैरह के बारे में भी बात करी गई है। मेन अगर देखा जाए तो इसका क्रिटिसिज्म ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है इस BUDGET का, क्योंकि मैंने थोड़े दिन पहले आपसे चर्चा की थी, थोड़े दिन पहले मैंने आपको बताया था कि जो अमीर हैं, अमीरों की जो वेल्थ है वो लॉकडाउन में भी बढ़ी है। अब सोचिए कितनी गजब की चीज़ है कि लॉकडाउन में भी उनकी वेल्थ बढ़ रही है, जहां दूसरी तरफ लोगों की नौकरियां जा रही हैं, लोग नौकरियां छोड़ रहे हैं, वो घर की तरफ पलायन कर रहे हैं। पैदल मजदूर जो हैं वो हज़ार हज़ार दो दो हज़ार किलोमीटर का सफ़र तय करते हैं, जिसमें बीच में कितने लोगों की तो जान चली जाती है। याद करिए रेलवे ट्रैक पे वो 13-14 रोटियां जो पड़ी थी, वो बताती हैं किस तरीके से वो रात को ट्रैक पे सोए होंगे और ट्रेन आई और ये दुर्घटना हो गई। इस तरीके की चीज़ें हमें देखने मिली। और दूसरी तरफ जो वेल्दी लोग हैं, जो अमीर हैं, उनकी जो वेल्थ है वो बढ़ती जा रही थी। इससे हमें समझ में आता है कि सरकार को कहीं ना कहीं जो स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट की बात कर रहे थे, प्राइवेटाइजेशन की बात कर रहे हैं, उनको कहीं ना कहीं ये जो वेल्दी लोग हैं उनके ऊपर भी टैक्स लगाना चाहिए, जो सुपर रिच लोग हैं उनके ऊपर टैक्स लगाने की ज़रूरत है। और ये चीज़ जो BUDGET में नहीं की गई। अगर आपसे भी पूछा जाता है, जनरली ऐसे सवाल आते हैं जब आप जीएस का पेपर देंगे तो जीएस पेपर 3 में इस तरीके के आपसे सवाल पूछे जाएंगे, तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि ये जो सिचुएशन आ रही है ना, ये सिचुएशन बहुत ही दिक्कत वाली है कि आप सुपर रिच को या फिर जो एक प्रोग्रेसिव टाइप ऑफ टैक्सेशन होना चाहिए वो नहीं कर रहे हैं। साथ में हेल्थ में भी एक्सपेंडिचर करें, करने की अगर बात कहें तो फिस्कल स्टिमुलस जो दिए गए हैं इस पर्टिकुलर टाइम में वो बहुत ज़्यादा थे, जिसकी वजह से हेल्थ में भी कोई ड्रास्टिक इन्वेस्टमेंट देखने नहीं मिल रहा है। दूसरी तरफ मनरेगा में आप देखेंगे तो एक्सपेंडिचर लगभग पिछले साल 70,000 करोड़ के आसपास का उन्होंने एस्टिमेट बनाया था, लेकिन 1 लाख करोड़ के आसपास खर्च हो गया था। इसका मतलब यह है कि मनरेगा के तहत बहुत लोग नौकरियां कर रहे हैं, बहुत लोग काम पा रहे हैं, लेकिन ये लोग जो एक्स्ट्रा आए वो आए कहाँ से? ये लोग वो हैं जिनकी नौकरियां छूट गई हैं, वो आए। और अगर इकोनॉमी रिवाइव नहीं करेगी तो हो सकता है कि ये लोग फिर भी मनरेगा में ही लगे रहें। आप सोचेंगे अच्छी तो बात है उनको नौकरियां मिल रही हैं, लेकिन बुरी बात यह है कि इकोनॉमी रिवाइव नहीं कर रहा है, इसीलिए उनको अंडर स्किल्ड वर्क करना पड़ रहा है। हो सकता है कोई बढ़िया तरीके से स्टील की फैक्ट्री में काम करना जानता हो, कोई फोर्जी, वो फाउंड्री में काम करता हो, या फिर फर्नेस में अलग-अलग जगहों पर जो एक्सपर्टीज होते हैं, मैकेनिक्स होते हैं, ये सारे लोग, इनको गड्ढा खोदने का काम करना पड़ता है। तो जो लेबर है, जो स्किल्ड है, उसको अनस्किल्ड काम करना पड़ेगा। ये दिखाता है the state of the economy.
ये सारे जो आर्टिकल हैं ये आपको कंबाइन करके पढ़ने हैं। नंबर एक ये वाला getting back on track, number दो कैरिंग ओवर फिस्कल कंजर्वेटिज्म, और तीसरा वाला है despite some hits the budget has crucial misses. तो ये तीनों चीज़ें आपको ध्यान से देखनी है। ज़रूरी हो जाता है कि एक कंपैरेटिव ANAYLSIS कर पाएँ हम कि अच्छा क्या है और बुरा क्या है, क्योंकि जब आप मेंस में आंसर लिखेंगे तब आपको ध्यान देना पड़ेगा कि आपका जो आंसर हो वो कहीं एक तरफ ना झुका हो, उसमें एक बायस्ड नहीं दिखना चाहिए। It should be a neutral approach. और उसके लिए ज़रूरी है कि आपको दोनों तरफ की नॉलेज प्रॉपरली हो, एक बैलेंस तरीके से हो। आज की चर्चा में मैं ये कहूँगा कि आपके लिए तीनों आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट है मेंस और प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसमें कोई कमी ना रखें। मैं समझता हूँ कि आपको समय लगेगा, समय लगने दीजिए, लेकिन ये चीज़ अगर आप एक बार पढ़ लेंगे तो ये आपके लिए लाइफ टाइम का एक लेसन हो जाने वाला है जो आपको हर जगह काम आएगा। तो आज की चर्चा में इतना ही है। कल मिलते हैं आपके साथ तीन फरवरी। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching. जय हिंद।